नमस्कार आप देख रहे हैं सबसे देज न्यूस खाबर यूपी के लखीम पूर खीरी से है जहां जीले के पलियां छेत्र में दो यूखों के बीच हुए मामुली विवाद में एक यूख ने दूसरे यूख पर इट से वार कर दिया इट उसके सीर पर जा लगी जिससे उसकी मौत हो गई सरे शाम हुई इस घटना से पूरे गाउं में संसनी फैल गई देखते गटना स्तर पर भारी भीड जमा हो गई मौके पर पहुँची पुलिस ने शाओ को कबजे में लेकर पोस्मार्टम के लिए भेज दिया पलियां कोतवाली छेतर के ग्राम सबा मरुआ पश्चिम के गाउं सरखरा निवासी अमित सुमित कुमार राना का शुक्रवार स्वाम निवासी एक यूवक से किसी बात को लेकर विवाद हो गया बताय जाता है अक्रोशित यूवक ने सुमित के सिर पर इड़ से हमला कर दिया इससे उसकी मौत हो गई इस हत्या की वार्दात के बाद आरो की आरोपी मौके से फरार हो गया कुछ देर बाद हत्या की सूशना पर गाउं में भारी संग्यां भीर जुट गई और पुलिस भ फारोफ हुसायन की रिपोर्ट अब अब आपका जिसे जगड़ा हुआ हो रहा था ठीक खाली लड़ाई लड़ाई कुछ नहीं थी गारी गरोजा कुछ नहीं हुआ था और खाली उसने जिस सुमित्तर ने खाली एका था महाराजा तो करन ने कहा मेरा नाम क्यूं ले रहे ह ठीक हम भाई भाई ने चुड़ाया फिर उनको अलग लगा रहा फिर करन ने फोन किया दो भाई को बुलाया ठीक 37 और केवी को ठीक तो उसने उठाके फिर मार दिया कि करन ने मारा सुमित्तर को कि निटा लगने के बाद तुन्त गिर गये थे मद्दर हम तो पलिया थे सुचना हमको मिली की मद्दर हो गया है पलिया सिधे भागते आए गाउँ अपने गवल सुमित्त कुमार बिवाद की जानकारी नहीं थी इंपो जब यहां घड़ना से पहुंचे हैं थोड़ा बिवाद बताया है कि इंटा पत्तर से मारा उसको तुरंते घड़ना से मर गया हूँ कल दिनाग 4 दिसंबर को शाम के समय सरखनापूर गाओं थानापलिया छेत्र में दो व्यक्तियों के बीच में जगड़ा हुआ जिसमें करन राना नाम के व्यक्ति ने सुमित राना के सिर्पे इट से वार किया जिसमें सुमित गंभी रूप से गायल हो गया और बाद में उनक हो गई सूचना पर पुलिस द्वारा तत्काल मोगे पर पहुचा गया सुसंगत धाराओं में अव्योग पंजी कृत कर करन राना को पुलिस के द्वारा गिरफतार कर लिया गया है झाल कर लिया झाल कर लिया है